हेलो गैज, कैसे हो आपसे अप उम्मेद करता हूँ, अच्छे हूँगे तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वालों कि आप अपने फोटो, वीडियो और डॉक्विमेंट को लाइफ टाइम तक के लिए कैसे सुरच्छित रख सकते हूँ क्योंकि गैज, हम अपने फोटो को, वीडियो को और डॉक्यूमेंट को पेंड्राइब में रखते हैं, फोन में रखते हैं और हार्डिक्स में रखते हैं लेकिन गैज, जब ये चीज़े खराब हो जाती है तो दोस्तो इसी के साथ में हमारा जो डेटा होता है, वो लॉश्ट हो जाता है यानि उसी के साथ चला जाता है, और हम अपने डेटा को रिकवर नहीं कर पाते हैं तो आज के इस वीडियो में आपको बताने वालंव कि आप अपने फोटो वीडियो को गूगल ड्राइब पे कैसे सेव कर सकते हो, और गैस अगर आपका फोन खराब हो जाता है या चोरी हो जाता है तो दोस्तो आप दूसरे फोन में बहुत ही आसानी से अपने डेटा को रिकवर कर पाऊगे यानि आप अपने फोटो और वीडियो को दोबारा अपने फोन में वापस ला सकते हो बहुत ही आसानी से और गैस इसकी खास बात यह है कि इसमें आप 15 जीवी तक का डेटा सेव कर सकते हो तो गैस चले मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप गूगल ड्राइब में लाइफ टाइम तक के लिए अपने फोटो वीडियो को सेव कर सकते हो तो गैस आज का यह वीडियो काफी इंटरस्टिंग और काफी इंपोर्टेंट होने वाला है बने रही है मारे साथ इस वीडियो में स्वागत है आपका मेरे यूड़ोग चलेल मौरजी टेक्निकल में मैं हूँ अमित कुमार दोस्तो अगर भी तक आपने मेरे चनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लो यार क्योंकि मैं ऐसे ही नएने अप्रिकेशन स्लेटे नएने जनकारे स्लेटे वीडियो बनाता रहता हूँ चलिए फोन के ओम स्क्रेइन पे चलते हैं तो गैज हमागे हैं फोन के ओम स्क्रेइन पे अब चले मैं आपको बताता हूँ कि कैसे आप अपने फोटो वीडियो और डोकुमेंट को लाइफ टाइम तक के लिए सुरच्छित रख सकते हूँ दोस्तो आप सभी के फोन में गूगल राइब तो जरूर होगा दोस्तो आपको गूगल राइब को ओपेंड करना है अगर आपके फोन में गूगल राइब नहीं है तो आप इसको प्ले स्टोर से बहुत ही आसानी से इस्टॉल कर सकते हूँ दोस्तों जब आप इस application को open करोगे तो आपको कुछ इस तरह का interface मिलेगा अब guys इसके बाद आपको यहाँ पे click करके अपने Gmail ID को select कर लेना है क्योंकि guys काफी सारे लोगों के phone में काफी सारा Gmail ID login होता है तो guys जिस भी Gmail ID में आपको अपना data save करना है आपको यहाँ पे click करके उसको select कर लेना है और guys आपको कुछ इस तरह का interface मिलेगा इसके बाद guys आपको यहाँ पे नीचे काफी सारे option मिलेंगे अब guys इसके बाद आपको data save करने के लिए आपको यहाँ plus पे click करना होगा और guys यहाँ पे आपको 6 option मिलेंगे folder, upload, scan और यहाँ पे आपको नीचे और भी option मिल जाएंगे इसके बाद guys सबसे पहले आपको यहाँ पे folder पे click करना होगा और यहाँ पे आपको एक folder बनाना है guys आप यहाँ पे कोई भी नाम डाल सकते हो अगर आप photo upload कर रहे हो तो guys जिसका भी photo है आप उसके नाम से folder बना सकते हो अगर दोस्तों आप video upload कर रहे हो तो आप video लिख सकते हो अगर आप document upload कर रहे हो तो आप यहाँ पे document लिख सकते हो तो जैसे यहाँ पे मैं डाल देता हूँ Amit photo तो guys यहाँ पे मैंने अमित फोटो डाल दिया है इस फोल्डर का नाम अब आपको यहाँ create पे click कर देना है तो guys हमारा जो folder है वो create हो चुका है अब हम इस पे click करते हैं इस पे guys जब आप click करोगे तो कुछ इस तरह का interface मिलेगा अब इसके बाद आपको यहाँ plus पे click करना होगा और guys यहाँ पे आपको दूसरे वाले option यानि upload पे click कर देना है तो guys जब आप upload पे click करोगे तो आपके phone की जो gallery है वो open हो जाएगी अब यहाँ पे आपको काफी सारे option मिलेंगे photos का, file manager का और यहाँ पे आपको document बगेरा के काफी सारे option मिल जाएगे तो guys यहाँ पे मैं उस photo को select कर लेता हूँ जिसको मुझे google drive में save करना है अब दोस्तों यहाँ पे मैं three line पे click करता हूँ और gallery को open करता हूँ तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारी जो gallery है वो open हो चुकी है अब इसके बाद जैसे मुझे इस वाले photo को google drive पे upload करना है तो यहाँ पे हम इस photo पे click करते हैं तो guys यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो photo है वो google drive पे upload होने लगा है तो guys यहाँ पे कुछ time लगेगा अगर आपका internet speed अच्छा रहेगा तो जल्दी से upload हो जाएगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो photo है वो हमारे folder में upload हो चुका है अब यहाँ पे हम back आ जाते हैं तो अब हम फिर से इस पे click करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारे folder में हमारा photo सेव हो चुका है तो दोस्तो इस तरह आप बहुत ही आसानी से अपने photo को google drive में save कर सकते हो इसके बाद guys यहाँ पे हम plus पे फिर से click करते हैं और guys यहाँ पे हम फिर से एक folder बनाते हैं अब यहाँ पे हम डाल देते है video तो यहाँ पे हमने video डाल दिया है और create कर लेते हैं अब guys यहाँ पे हम click करके कोई एक video upload कर देते हैं तो यहाँ पे हम upload पे click करते हैं इसके बाद guys यहाँ पे आप जब scroll करोगे तो आपको यहाँ पे video का भी option मिल जाएगा आपको यहाँ पे क्लिक करना है आपके phone में जित्ते भी video होंगे आपको यहाँ पे show हो जाएंगे और guys आपको उस video को select कर लेना है जिसको आप upload करना चाहते हो तो यहाँ पे हम इस पे click करते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा जो video हो upload होने लगा है तो guys यहाँ पे हमारा जो वीडियो है वो भी upload हो चुका है हम इस पे click करके यहाँ से play भी कर सकते हैं यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा वीडियो play हो गया अब यहाँ पे हम back आ जाते हैं अब guys अगर आपको document upload करना है तो आपको फिर से यहाँ पे plus पे click करना होगा और guys Google Drive में उसको open करना होगा जब आप उसको open करोगे तो आपको यह folders मिल जाएंगे आपको simply folder पे click करना होगा और यहाँ पे three dot पे click करना होगा और आपको यहाँ पे एक option मिल जाएगा download का और guys यहाँ से आप अपने photo को वीडियो को download कर सकते हो गो directly आपके phone के gallery में save हो जाएगा अब दोस्तों यहाँ भी आपको काफी सारे feature मिलते हैं जैसे यहाँ से आप directly अपने photo वीडियो को share कर सकते हो और दोस्तों आप अपने Google Drive का link किसी को भी share कर सकते हो और guys जब आप अपना link किसी को share करोगे तो सामने वाला बंदा उस link पे click करके आपके photo वीडियो को download कर सकता है guys जैसे अगर आप चाहते हो किसी को अपना photo देना तो guys आपको अपने Google Drive में अपने photo को upload करना है और उसका link किसी दूसरे को दे देना है guys जब भी वो चाहेगा आपके photo वीडियो को download कर सकता है तो दोस्तो इस तरह कि यहाँ पे काफी सारे feature दिये गए है तो दोस्तो काफी कमाल का application है अगर आप अपने photo वीडियो को सुरच्छित रखना चाहते हो तो दोस्तो इस से बेहतर कोई भी तरीका आपको नहीं मिलेगा और guys यहाँ पे आप 15 GB तक का data save और secure कर सकते हो यहाँ पे जब आप home screen पे click करोगे तो आपका जो इतना भी data रहेगा आपको home screen पे show हो जाएगा इसके बाद guys आपको यहाँ 3 line पे click करना है और guys यहाँ पे आपको storage show होता रहेगा कि कितना GB data आपका full हो चुका है और guys यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा जो Gmail account है वो 62 GB तक full हो चुका है और guys यहाँ पे हमें 15 GB का space मिलता है यानि आप 15 GB तक का data यहाँ पे save कर सकते हो और guys इसको आप किसी भी phone में access कर सकते हो तो guys इस तरह आप बहुत ही आसानी से अपने photo, video और document को lifetime तक के लिए सुरचित रख सकते हो तो guys उमीद करता हूँ आपको यह वीडियो पसंद आई होगी अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दो यार चैनल पे नए आए हो चैनल को सस्क्राइब कर लो क्योंकि मैं ऐसे ही नेने applications लेटे नेने जानकार इस लेटे वीडियो बनाता रेता हूँ वीडियो को देखनी के लिए धन्यवाद